हेलो फ्रेंड्स, आज हम दो आलू से बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी नाश्ता बनाएँगे जो कि बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही जल्दी से बनकर ये तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, recipe ज़रा सी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो लिए हैं कच्चे आलू और सबसे पहले हम जो है इन आलू के जो है छिलके उतार लेंगे। तो यहाँ पर हमें दोनों आलूओं के छिलके उतार लेने हैं। तो यहाँ पर हम जो है दोनों आलूओं के छिलके उतार लेते हैं। तो कच्चे आलू तो सबके पास होते हैं, जब भी आपके पास बॉयल आलू ना हो तब आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने दोनों आलूओं को छील लिया है। इसी तरह से हमें इनको छील लेना है और फिर हमें इन आलूओं को जो है धो लेना है। और यहाँ पर मैंने एक बाउल में लिया है पानी और इस तरह के ग्रेटर से हमें इन आलू को जो है ग्रेट कर लेना है, यानी कि छोटे वाले कद्दूकस से ही हमें इन आलूओं को कद्दूकस करना है और इस तरह से पानी में डाल लेना है। इससे क्या होगा, हमारे जो आलू हैं बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ पर हम इस तरह से दोनों आलूओं को जो है कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए, और बारीक बारीक ही ग्रेटर से हमें इनको ग्रेट कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने दोनों आलूओं को जो है कद्दूकस कर लिया और इस तरह की चलनी में हम इनको निकाल लेंगे। उसके बाद हम एक बाउल लेंगे और इन आलू के लच्छों को हमें इसमें डाल लेना है। तो यहाँ पर मैंने लच्छों को इस तरह से डाल लिया है और ये देखिए बिल्कुल भी काले नहीं पड़े हैं। और अब एक बारीक प्याज को हम इसमें जो है काट कर डाल लेंगे और साथ ही में एक बारीक कटा हुआ टमाटर भी इसमें डालेंगे। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाल लेंगे। साथ ही मैं आधी शिमला मिर्च को भी मैंने इसमें डाल दिया है। सब्ज़ी जो भी हो आप इसमें डाल सकते हो। और उसके बाद वन चौथाई के लगभग मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। इतना ही हम गरम मसाला डालेंगे और स्वाद अनुसार हमें इसमें जो है नमक डाल लेना है। आप चाहो तो यहाँ पर चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर मैंने एक नींबू के जूस को निकाल लिया है और इसमें हमें डाल देना है। अब हमें यहाँ पर ले लेना है गेहूँ का आटा। तो इस recipe को हम गेहूँ के आटे में बना रहे हैं। आप चाहो तो मैदा या कॉर्नफ्लोर भी इसमें डाल सकते हो। और इसको हमें जो है अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है। तो ज़्यादा नहीं डालना है, हमें यहाँ पर लगभग चार पाँच चम्मच ही इसमें आटा डालना है। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको जो है अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हम इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। उसके बाद कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है, ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और इसमें हम जो है डेढ़ चम्मच बैटर इस तरह से डालेंगे और इसको हमें जो है इस तरह से इसमें फैला देना है। आप चाहो तो पैन में भी इसको बना सकते हो और अच्छी से इस तरह से हम सेट कर लेंगे और इस पर हमें जो है ऊपर से इस तरह से ऑयल डाल देना है, जिससे कि अच्छी तरह से सिक जाए और बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर ये क्रिस्पी बनकर तैयार हो। तो ये देखिए बढ़िया तरीके से नीचे से सिकने के बाद ही हमें इसको जो है पलटना है। और ये देखिए अच्छी तरह से सिक गया है। अब हम इसको जो है पलट देते हैं और साथ में हम जो है इसको दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से सेक लेते हैं। तो इसको हमें जो है उलट पुलट कर अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है, जब तक कि ये बढ़िया तरीके से ना सिक जाए और एक बढ़िया सा कलर इसमें ना आ जाए, तब तक हम इसको जो है उलट पुलट कर अच्छी तरह से इस तरह से सेक लेंगे। और जब ये अच्छी तरह से सिक जाएगा तब हम इसको जो है इस तरह से निकाल लेंगे। तो ऑयल को हमें इसमें से निचोड़ कर ही निकालना है। मैं एक और बनाकर आपको दिखा देती हूँ। आप चाहो तो इस तरह के छोटे चमचा ले लीजिए और उससे फैला दीजिए और इसको जो है सिकने दीजिए। अच्छी तरह से सिकने के बाद में हम इसको जो है पलट देंगे। आप चाहो तो इसमें दो या तीन जितने भी चाहो उतने सेक सकते हो। जितना बड़ा बर्तन हो उतने आपके इसमें आ जाए तो आप यहाँ पर दो तीन भी सेक सकते हो, पर मैंने यहाँ पर एक एक करके ही इनको सेका है। और इस तरह से हम उलट पुलट कर एकदम क्रिस्पी करके इसको जो है सेकेंगे और बढ़िया तरीके से जब सिक जाएगा तब हम इनको जो है निकाल लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिया है। और जब भी आपके पास इस तरह से बॉयल आलू ना हो और झटपट बनाना हो तो इस तरह से आप इस नाश्ते को बना सकते हो। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। और ये देखिए ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनकर ये तैयार होता है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चों को आलू की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो एक बार इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाइए। इसको आप सॉस, चटनी या फिर चाय के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगा। बच्चे तो इसको रोज़ डिमांड करके ही बनवाएंगे। और इसके लिए आलू बॉईल करने की भी ज़रूरत नहीं है। जब भी आपके पास कच्चे आलू हों तो इस नाश्ते को बनाकर फटाफट से आप तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, recipe ज़रा सी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अच्छी सी नई recipe के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.